आज के इस वीडियो में सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो लोग ctet की प्रिपरेशन में लगे हुए हैं। और काफ़ी सारे विद्यार्थियों का एक थोड़ा सा क्वेश्चन भी था कि सर अगर ctet के लिए हमें कोचिंग मिल जाए तो उनके लिए कंफर्ट होगा। तो उसी संदर्भ में आज हम इस वीडियो को आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। और आज के जो हमारा वीडियो है उसमें हम चर्चा करने वाले हैं practice सेट की, क्योंकि आप लोग practice सेट को ही सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस देनी होगी, क्योंकि practice सेट से ही आप जो है क्वेश्चन अगर practice जितना करोगे उतने आपके समय के बाउंडेशन का भी प्लस होगा। तो आप कह सकते हैं कि समय के लिए भी आपको जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है कि आप practice सेट ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे, जिससे आपको पूरे पूरे समय फ़ायदा जो है मिलने वाली है। चलिए अब हम आगे बात करते हैं कि ये practice सेट जो है हम केवल अभी CDP की बात करते हैं कि Child Development and Learning जो है हमारी केंद्रीय शिक्षक भर्ती परीक्षा, केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा फरवरी 2016 में जो ये एग्जाम हुआ था उसका ये क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, कुल मिलाकर के 30 क्वेश्चन का आज practice सेट हम करेंगे और आप लोग इसको ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा, जिसकी वजह से शायद इसमें से एक दो क्वेश्चन भी आपको हर एक practice सेट से उम्मीद करते हैं कि कुछ ना कुछ आपको जानकारी अवश्य मिलेगी, क्योंकि practice make man perfect, यानी आप practice करोगे तो ही आप अच्छे से इसके जवाब लिख सकते हो, मैं ऐसा सोचता हूँ। बाकी आप लोग समझदार हो, कोशिश करोगे, पढ़ाई करोगे तो अच्छे नंबर फर्स्ट टाइम में ही अच्छे नंबर ले आकर आ सकते हैं, मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि क्वेश्चन कहा गया है कि क्वेश्चन एक, बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र, जो CDP है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उसमें जितना आप practice करोगे उतना आपकी जो क्वालिटी है वो इम्प्रूव होगी और नंबर आपके बढ़ने के, इसमें सबसे ज़्यादा नंबर इसलिए मिल जाते हैं क्योंकि बच्चे थोड़ी सी मेहनत करते हैं और वो पूरे नंबर अचीव कर लेते हैं। करीब 30 में से ये मान के चलिए 25, 28, 29, 30 आउट ऑफ 30 भी मिलने के पूरे पूरे चांसेस होती है। तो सबसे पहला क्वेश्चन पे हम चर्चा करते हैं, क्योंकि समय वैसे ज़्यादा ना लगे तो इसलिए हम कोशिश करेंगे जल्द से जल्द आपकी practice सेट करीब 30 मिनट के अंदर इसको कवर कर लें, क्योंकि समय आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सबसे पहला क्वेश्चन है, सही या सबसे उपयुक्त विकल्प चुनकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए, जैसा कि पहला क्वेश्चन में दिया गया है। तो इसमें पहला क्वेश्चन का जो है, पहला क्वेश्चन है, इसमें कहा गया है कि जो सही विकल्प हो उसको आप चॉइस करेंगे और उसको आंसर में लिखेंगे। तो पहला है कि क्वेश्चन कहा गया है कि अपने चिंतन में अवधारणात्मक परिवर्तन लाने हेतु शिक्षार्थियों को सक्षम बनाने के लिए शिक्षक को, यानी शिक्षक को क्या ऐसा कार्य करना चाहिए जिससे उनकी जो अवधारणाएँ हैं, यानी शिक्षार्थियों को सक्षम, उनको सफल बनाया जा सके। तो पहला पॉइंट जो हम पढ़, पहले में पढ़ते हैं कि उन बच्चों को पुरस्कार देना, देना चाहिए जिन्होंने अपने चिंतन में परिवर्तन किया। तो यहाँ इसका कोई मतलब नहीं है, तो ये आंसर बिल्कुल रॉन्ग है। दूसरे नंबर पे आता है बच्चों को स्वयं चिंतन करने, चिंतन करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए तथा उन्हें कह रहा है दूसरा ऑप्शन कि बच्चों को स्वयं चिंतन करने के लिए हतोत्साहित करना चाहिए और उनसे कहना चाहिए कि वे शिक्षिका को सुने और अनुपालन करें। इनका मतलब क्या है कि वो कॉपी करे, लेकिन ये आंसर तो ठीक ठाक लग रहा है, लेकिन जो है कह सकते हैं ना परफेक्ट आंसर नहीं है, ये गलत हो रहा है। तो थोड़ा थोड़ा हम इसको ले सकते हैं कि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है। तीसरा जो आंसर है व्याख्या के रूप में व्याख्या प्रस्तुत करनी चाहिए, यानी कि उन्होंने एक्सप्लेन किया और सीधा आप पे रख दिया, तो ये आंसर बिल्कुल मतलब कहते नहीं कि हमने आपको शुरू में पढ़ाया था इससे पहले, तो कि हर एक आंसर पे आपको चर्चा करना चाहिए, ऐसा है तो क्यों है। तो हम क्वेश्चन नंबर बी और सी, अब लास्ट डी पढ़ते हैं। स्पष्ट और आश्वासन आश्वस्त करने वाली व्याख्या देनी चाहिए तथा शिक्षार्थियों के लिए चर्चा करनी चाहिए। अब ये लास्ट वाला पॉइंट मेरे हिसाब से सही होगा, क्योंकि इसमें कहा गया है कि जो हमारा टीचर है या टीचर है उसको कैसे एक्सप्लेन करेगा उस चीज को, उसके बारे में चर्चा की गई है। तो ये राइट आंसर जो है डी है। तो हम इस तरह से आप समझिएगा कि हमें हर चीज में जब परिचर्चा करते हैं, परिचर्चा से क्या होती है, बच्चों को सीखने का एक अच्छा अवसर प्राप्त होता है, उसमें अपने आप को एक्सप्लेन कर पाते हैं। ऐसा इस हिसाब से देखा जाए तो पहला क्वेश्चन जो है, पहले क्वेश्चन का डी जो है राइट आंसर है। तो आप कोशिश करिएगा कि इसी तरह से प्रैक्टिस करिएगा, जिसकी वजह से आप शायद मैं आशा करूंगा कि इस तरह से आप पढ़ेंगे तो कोशिश यही है कि समय को ध्यान में रखते हुए आपको पढ़ना होगा। तो इसका राइट आंसर पहला है जो डी है। अब हम दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है प्राथमिक विद्यालय में कक्षा कक्ष के संदर्भ में सक्रियबद्धता का क्या अर्थ है, यानी कि सक्रिय यानी कि बच्चों को कैसे एक्टिव किया जा सकता है, उनको कैसे हर चीज को सिखाया पढ़ाया और आगे बढ़ाया जा सकता है। तो इसमें सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है उसको समझना जरूरी है कि क्वेश्चन कह क्या रहा है। कहने जैसा कि आप क्वेश्चन जैसे समझोगे आंसर आपको तुरंत के तुरंत दिखाई देगा। जैसा कि अभी क्वेश्चन में कह रहा है कि प्राथमिक विद्यालय में कक्षा कक्ष के दौरान, टीचिंग के दौरान यानी कि पढ़ाई के दौरान बच्चों को किस तरह से सक्रियबद्ध का अर्थ कहना चाह रहा है। तो इसमें पहला पॉइंट है याद रखना। यहाँ हमेशा ध्यान रखना, याद करना, रट्टा मारना, ये सारी चीजें CTET बिल्कुल अलाउ नहीं करता है। तो ये पहला सन बिल्कुल गलत है। दूसरे नंबर पे कह रहा नकल करना बिल्कुल नहीं अलाउ होगा, आप लोग ध्यान रखिएगा। चीटिंग करना या देख करके लिखना, अनुकरण करना, अनुकरण थोड़ा बहुत आ सकता है लेकिन नकल करना बिल्कुल अलाउ नहीं करता, क्योंकि अभी प्राथमिक बच्चों को, छोटे क्लास के बच्चों को अगर आप नकल करना शुरू सिखा दोगे तो आगे वो पढ़ाई नहीं कर पाएंगे। अब हम पहले और दूसरा आंसर बिल्कुल गलत हो गए हैं। अब हम तीसरे नंबर पे आते हैं। तीसरा कह रहा है जांच पड़ताल करना, प्रश्न पूछना और वाद विवाद करना। अब इसमें देखो नकल की बात चौथे में भी आई है तो चौथा भी हमारे लिए सीधा सीधा गलत हो गया है। अब हमारा राइट आंसर है वो सी है। तो आप लोग अपने जो है नोटबुक के हिसाब से अपना आंसर ऐसे लिख सकते हैं कि राइट आंसर is सी, यानी कि सबसे पहले वाद विवाद प्रश्न पूछने से क्या है, बच्चा हमेशा एक्टिव रहेगा। जैसा कि आप लोग पता होगा कि जब हम कोई क्वेश्चन वाद विवाद का क्वेश्चन होता है तो हर बच्चा एक्टिव रहता है कि हो सकता है टीचर मेरे से कहीं ऐसा क्वेश्चन ना कर ले जिसको मुझे ना आता हो। इसलिए ऐसे जो एक्टिविटीज होती है जिसमें बच्चे पूरी तरह से इन्वॉल्व होते हैं, सक्रिय रहते हैं। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करते हैं हम। क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर थर्ड के हम चर्चा करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड में कहा है कि बच्चे तब सर्वाधिक सृजनशील होते हैं जब वे किसी गतिविधि में भाग लेते हैं। यानी कि अगर हम कहते बात कर रहे हैं कि जब कोई बच्चा किसी एक्टिविटी में कब इन्वॉल्व होता है, जैसा कि पहले शिक्षक के डांटने से बचने के लिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है, अलाउ नहीं करता कि शिक्षक जो है, आज हमने आर टी दो हज़ार नौ पढ़ाया जिसमें शिक्षा के अधिकार अधिनियम के बारे में बताया, तो आप लोग उस वीडियो को भी देख सकते हैं जिससे एक आध नंबर आपके मिलने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं। लेकिन इस प्रैक्टिस से आपको इतना कंफर्म हो जाएगा कि आपके क्वेश्चन देखने के बाद आप आंसर आइडेंटिफाई करने में कम से कम 50% तो उम्मीद है कि 50% देख के ही क्वेश्चन आप बता दोगे, हाँ जी इसका आंसर सर ये है, और इस यही आप प्रैक्टिस करेंगे तो आशा करूँगा कि इस तरह से आप क्लियर कर सकते हैं। अब हम दूसरे क्वेश्चन के, इसमें दूसरा ऑप्शन है दूसरों के सामने अच्छा करने के लिए दबाव में आकर। देखो कोई किसी के दबाव में नहीं आता और दबाव में आएगा नहीं तो उसका आंसर वो भी रॉन्ग हो जाएगा। मतलब किसी के दबाव में कोई कार्य करेगा तो उसका रिजल्ट भी अच्छा नहीं होगा, आप ऐसे समझिए। और लास्ट वाला दिया गया है, तीसरा दिया गया है अपनी रुचि से। देखो ये वाले ऑप्शन बिल्कुल सही लग रहा है क्योंकि इसमें क्या है कि जब तक आपकी खुद की रुचि नहीं होगी तब तक आप किसी कार्य को नहीं कर सकते। लास्ट वाला है पुरस्कार के लिए, केवल और केवल पुरस्कार की जहां बात की जाती है वो भी अलाउ नहीं करता आरसीआई, सॉरी एनबीआई CTET बिल्कुल जो है ये अलाउ नहीं करता कि आप केवल पुरस्कार के लिए हर काम को कराया जा सकता है, बिल्कुल ऐसा नहीं कर सकते आप। अब हम बात करते हैं कि क्वेश्चन नंबर फोर में, क्वेश्चन नंबर फोर का जो है कह रहा है, क्वेश्चन में कह रहा है कि भारत के अधिकांश कक्षाएं बहुभाषीय होती हैं, इसे शिक्षक द्वारा के रूप में देखा जाना चाहिए, परेशानी के रूप में। अगर भाषा को परेशानी मान लेंगे तो शायद समस्या नहीं, मतलब आगे बच्चों को नहीं पढ़ा पाएंगे। समस्या ये भी नहीं है, बाधा मतलब सब एक ही बात को जिक्र की जा रही है, एक संसाधन के बारे में जिक्र किया जा रहा है, जो एक संसाधन है। भाषा अगर बहुभाषी है, जैसे कि आप ऐसे समझिएगा कि कुछ बच्चे अपने क्षेत्रीय लैंग्वेज का भी उपयोग करते हैं और कुछ विद्यार्थी जो है अलग-अलग समझने की कोशिश करते हैं, सबके अपने क्षेत्रीय भाषा और मदर टंग होती है। तो अगर टीचर उसको अलग-अलग संसाधन के हिसाब से पढ़ाएगा तो शायद विद्यार्थी को अच्छे से पढ़ा सकता है, ऐसा मानना है। तो इसमें आंसर सी आपकी राइट आंसर होगी। अब हम क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में कह रहा है विद्यार्थी द्वारा दी गई गलतियों और त्रुटि, यानी कि कोई विद्यार्थी है उसकी त्रुटि हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे उसके बारे में आपको यहाँ पे देखना होगा। तो हम पहला ऑप्शन पढ़ते हैं, बच्चों को बच्चों को कमजोर अथवा उत्कृष्ट चिन्हित करने के लिए अच्छे अवसर, यानी कि किसी को अगर कमी दिखाओगे कि हाँ जी इसका इसकी ये कमी है, ये कमी है, अगर आप सबके सामने करोगे तो शायद वो पढ़ाई में कमजोर हो जाएगा या इग्नोर करेगा, जी हमें तो पढ़ना ही नहीं है, इस तरह पढ़ाई नहीं करना है, वो अपने आप को गिल्टी फील करने लगेगा। दूसरा है कि शिक्षक और शिक्षार्थियों की असफलता की सूची बनाना। अगर आपसे कोई कह दिया जी कितने बच्चे पास हुए कितने फेल हुए, एक सूची बनाओ, तो भी ये उचित संसाधन नहीं है। अब हम नेक्स्ट ऑप्शन पे जाते हैं जिसमें कह रहा है कि उनके इसमें देखो आप सी ऑप्शन में देखिएगा, सी ऑप्शन में कहना चाह रहे हैं कि थोड़ा सा मिस्टेक हुआ, हाँ सी ऑप्शन में हम बात करेंगे कि उनके चिंतन को समझने के अवसर के रूप में देखा जाना चाहिए। यानी कि जो बच्चा चिंतन कर रहा है, जो अपने आप को एक्सप्लेन करने की कोशिश कर, अवसर की बात की गई है तो सी वाला ऑप्शन अवसर की बात की गई। और लास्ट वाला कठोरता से निपटनी चाहिए। देखो कोई किसी से लड़ाई झगड़े करके किसी चीज को सिखाया या पढ़ाया नहीं जा सकता, तो इसमें सी ऑप्शन जो है ये राइट आंसर है। सी पे आप निशान लगा लीजिए, सी आपका राइट आंसर है। इसी तरह से अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के बाद फाइव हो गया, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे हम चर्चा करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है के विचार, यानी कि इसमें से कौन सा है जिसका आंसर चाहे ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकते हैं, ये भी हो सकते हैं, तो इसमें से कौन सा ऑप्शन है जो राइट आंसर है। उसके अनुसार के विचार में बच्चे सक्रिय सक्रिय ज्ञान निर्माता वैज्ञानिक है जो संसार के बारे में सिद्ध, संसार के बारे में अपने सिद्धांतों की रचना करते हैं, ऐसा किसने कहा था? क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें जो है हमने आपको बताया था कि जो स्किनर जी का अलग थ्योरी है और पावलो जी का अलग थ्योरी है और युग जो है इन्होंने भी एक थ्योरी दिया और जीन पियाजे जी ने भी एक थ्योरी दिया जिसमें अपने उन्होंने बच्चों पे रिसर्च किया था। इसका मेन उद्देश्य है कि बच्चे एक नन्हा वैज्ञानिक है, ये बार बार हम क्लास में भी आपको बताते हैं कि स्किनर जी का, सॉरी जीन पियाजे जी का कहना था कि बच्चे नन्हे वैज्ञानिक है, उन्हें हम जिस तरह से रास्ता दिखाएंगे वो उसी तरह से सीखने की कोशिश करेंगे, इसलिए बच्चों को कभी भी गलत चीजें नहीं सिखाई जानी चाहिए ऐसा, इसलिए कि, कि बच्चे जिस तरह से आप सिखाओगे वही आपको आगे वो वही सीखते जाएंगे। तो इसमें आंसर जो है D, D is right answer. अब हम बात करते हैं कि बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र का अर्थ क्या हो सकता है। इसमें हम बात करने वाले हैं बाल केंद्रित शिक्षा की। बाल केंद्रित शिक्षा का मतलब छोटे-छोटे बच्चों के लिए उनके एजुकेशन में कैसे आप परिवर्तन कर सकते हैं, कैसे उनके लिए शिक्षा आवश्यक है, उसके बारे में जो है चर्चा की गई है। अब पहला ऑप्शन है बच्चों को नैतिक शिक्षा देना। नैतिक शिक्षा का मतलब केवल और केवल अगर नै, पहला ऑप्शन हो गया नैतिक। दूसरा ऑप्शन है बच्चों को शिक्षक का अनु, अनुगमन और अनुकरण करने के लिए कहना। अब कोई चीज अगर बार बार के कहते हैं ना कि अगर केवल और केवल अनुकरण करेंगे तो भी ऑप्शन ये गलत हो सकता है। तीसरा कह रहा है बच्चों के बच्चों की अभिव्यक्ति और उनकी सक्रिय भागीदारी को महत्व देना। जैसा कि हमने इससे पहले भी क्वेश्चन वाले में बताया कि अगर बच्चा खुद इंटरेस्ट ले रहा है, जब कोई चीज़ खुद इंटरेस्ट मतलब इंटरेस्टेड होगा तो उस चीज़ को आप आसानी से सिखा सकते हैं, अन्यथा नहीं। तो C is the right answer, यानी कि आप क्वेश्चन पढ़ने के बाद आपको क्लियर हो रही है। और लास्ट है बच्चों को पूर्ण रूप से स्वतंत्र देना। अगर बच्चे को कह दो कि जी आप अपने हिसाब से पढ़ लो तो बच्चा क्या करेगा, पढ़ेगा ही नहीं, कहेगा अरे आज नहीं कल, कल नहीं परसों, ऐसे वो टाल मटोल करता रहेगा, पढ़ाई पे बिल्कुल फोकस नहीं करेगा। चलिए हम हंड्रेड परसेंट फ्रीडम नहीं दे सकते, केवल और केवल बच्चे के ऊपर स्वतंत्र रूप से। तो इस तरह से जो क्वेश्चन है, सात क्वेश्चन आप जो है अब तक हुआ है। तो आठवां क्वेश्चन पे हम चलते हैं। आठवें क्वेश्चन में, आठवां क्वेश्चन कह रहा है कि जटिल परिस्थिति में संसाधित करने के लिए शिक्षक बच्चे की सहायता कर सकता है। यानी कि कोई बच्चा है जो थोड़ी कठिनाई फील कर रहा है, तो आप लोग ध्यान रखना कि जब हिंदी पढ़ना तो इंग्लिश भी कोशिश कर लेना, इंग्लिश में आपको समझने में थोड़ा आसानी हो जाता है, तो इंग्लिश भी समझ लीजिएगा। तो हम बात करते थे जटिल परिस्थिति को संसाधित करने में शिक्षक बच्चों की सहायता कर सकता है। इसका राइट आंसर क्या होगा, इसके बारे में चलिए पढ़ते हैं। पहला है क्वेश्चन का पहला आंसर है कि प्रतियोगिता को बढ़ावा देकर और सबसे पहले कार्य पूरा करने वाले बच्चों को पुरस्कार देना। देखो हर चीज में अगर आप पुरस्कार जोड़ोगे तो कहीं ना कहीं वो निगेटिविटी फैलेगी। तो जो बच्चे हमेशा पुरस्कार पाते रहते हैं वो हमेशा पाते ही रहेंगे, जो नहीं पाते हैं तो वो जीरो के साइड चले जाएंगे। तो और दूसरा ऑप्शन है कि कोई भी सहायता ना देकर उसके अपने आप को अपने आप कोई भी सहायता ना देकर उससे बच्चे अपने आप निर्वाह करना सीखें। तो अगर देखो, अगर आप एक शिक्षक हैं, बच्चों को थोड़ा बहुत मोटी कार्य नहीं, मतलब मोटिवेशन नहीं दोगे तो शायद उसको कहीं निगेटिविटी फैल जाएगी, तो उस कार्य को एक दो बार करेगा, उसके बाद इग्नोर कर देगा। उसके बाद क्वेश्चन अगला कह रहा है कि आंसर अगला है, उस पर एक भाषण देकर, यानी कि किसी को एक लेक्चर के माध्यम से सिखाया जाए तो भी शायद कठिनाई हो सकती है। तो इसका राइट आंसर जो है, अगला हम पढ़ते हैं कि कार्यों को छोटे-छोटे हिस्से में बांटकर, बांटने के बाद निर्देश लिखवाना, यानी कि जो हमारा क्वेश्चन नंबर एट है उसका राइट आंसर जो है डी है। डी में कह रहा है कि जो कोई भी जटिल, जैसे कोई भी लड़ाई, मतलब कोई भी ऐसा कार्य हो जिसकी वजह से आपको पढ़ने में, लिखने में या सुनने में या देखने में किसी प्रकार से कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है, तो आप उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में अगर डिवाइड कर लोगे तो उस कार्य को आसानी से किसी भी बच्चे को सिखाया या पढ़ाया जा सकता है। क्योंकि जब हम किसी चीज को छोटे-छोटे टुकड़ों में डिवाइड कर लेते हैं तो बच्चे को सीखने में बहुत ही आसानी महसूस करता है और उस कार्य को भी आप आसानी से बच्चों को सिखा और पढ़ा सकते हैं। चलिए अब आगे के क्वेश्चन में हम बात करते हैं। क्वेश्चन अगला कह रहा है शिक्षार्थियों को, शिक्षार्थियों से यह अपेक्षा करना है कि वे ज्ञान को उसी रूप में पुनः प्रस्तुत कर दें, कर देंगे जिस रूप में उन्हें, जिस रूप में उन्होंने उसे ग्रहण किया है। यानी कि टीचर्स का कहना है कि, टीचर का कहना है कि कोई भी विद्यार्थी को या किसी भी क्लासरूम के विद्यार्थी को जिस तरह से उन्होंने पढ़ाया है वो भी सेम टू सेम उसको ग्रहण कर सके। तो ऐसा कैसे पॉसिबिलिटी है, उसके लिए आपको क्या करने की आवश्यकता होगी। तो सबसे पहले आंसर अच्छा है क्योंकि यह शिक्षक के लिए आकलन में सरल होगा।
चलो पहला क्वेश्चन ये आंसर कह रहा है। दूसरा कह रहा है एक प्रभावी आकलन युक्ति है। तीसरा है कि क्वेश्चन नंबर तीसरे, तीसरा कह रहा है समस्यात्मक है क्योंकि व्यक्ति अनुभवों की व्याख्या करते हैं और ज्ञान को ज्यों का त्यों पुनः उत्पादित नहीं कर सकते हैं। देखो तीसरे क्वेश्चन में काफी सारी बातें लिखी गई, इसके बारे में बताएंगे। चौथा लिखा गया अच्छा है क्योंकि वे हमारे मन की बातों को रिकॉर्ड करना सीख जाते हैं। देखो आपने इनमें बात कही गई है, बात क्वेश्चन समझिएगा। शिक्षार्थी से यह अपेक्षा करना कि वे ज्ञान को उसी रूप में पुनः प्रस्तुत कर देगा जिस रूप में उन्होंने जिस रूप में उन्होंने उसे ग्रहण किया है। देखो होता क्या है कि टीचर अपने हिसाब से पढ़ाता है, लेकिन बच्चा उसको कैच तो करता है, लेकिन क्या है कि पूरी तरह से कैच नहीं कर पाता, ज्यों की त्यों बात नहीं कह पाता, तो उसके लिए कहीं ना कहीं थोड़ी समस्याओं का सामना कर, कर जो है इसमें राइट आंसर जो है उसकी सी होगी, क्योंकि इसमें कुछ समस्याएं हैं, क्योंकि कोई भी अनुभव की व्याख्या करता है, जैसे मान लो कोई अपने अनुभव का, खुद के अनुभव का व्याख्या कर रहा है, तो जरूरी थोड़ी ना कि आप ज्यों का त्यों बता दोगे, ये बिल्कुल पॉसिबिलिटी नहीं है। तो जो इसका राइट आंसर है वो सी है। देखो हम समय को ध्यान में रखते हुए थोड़ा जल्दी पढ़ाएंगे, क्योंकि रीजन ये है कि क्वेश्चन को आपको ध्यान से समझने की आवश्यकता होगी। चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर दस के साइड चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है जब विद्यार्थियों को समूह में किसी समस्या पर चर्चा का अवसर दिया जाता है तब उसके सीखने का चक्र कैसा होगा, इसके बारे में आपको जो है सोचना होगा। पहला बेहतर होगा, दूसरा स्थिर रहेगा, या अवमनन अवनत होगा, या समान रहेगा। क्वेश्चन एक बार दोबारा से समझिएगा। जब शिक्षार्थियों को समूह में किसी समस्या पर चर्चा का अवसर दिया जाएगा तब उसके सीखने का वक्र, यानी कि जब कोई एक प्रॉब्लम सॉल्व मेथड को यूज में ध्यान में रखते हुए अगर हम चर्चा करेंगे तो उसके रूप में जो है इसका राइट आंसर जो है डी है। डी इसलिए होगा कि समान अवसर होगा कि सभी का सोच जो है उसी के उसी पे ही फोकस होगा और उसी चीज के लिए वो सोचते रहेंगे, तो इस समान अवसर का चांस हो सकता है। चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ चलते हैं। सॉरी गलत हो गया। इसमें जो क्वेश्चन नंबर दस है, क्वेश्चन नंबर दस का जो आंसर है वो बेहतर होगा। बेहतर इसलिए होगा कि जब समस्या पे हम चर्चा करते हैं, किसी चीज पे जो चर्चा करेंगे, देखिए उसमें क्या है कि जब चर्चा पे एक विषय होता है जो, तो चर्चा में हमें कोशिश करना होता है कि उसको बेहतर से बेहतर, क्योंकि आप किसी एक बच्चे का अलग से तरह सोचेगा, वो अपना विचारधारा व्यक्त करेगा, दूसरा अपने अलग तरह से विचारधारा व्यक्त करेगा, तो इसी तरह से जो है समान अवसर उस पर उसका राइट आंसर पहला होगा। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में कहा गया है विकास की गति एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में भिन्न होता है, किंतु यह एक क्या है, अब उसके आंसर नमूना के अनुपालन करती है। अब इसमें आपको आंसर लिखनी होगी। इसमें पहला आंसर एड़ी से चोटी कह रहा है कि एक दूसरे से देखो, हमने बताया कि इंडिविजुअल डिफरेंसेस जो होते हैं वो हर व्यक्ति अपने आप में अलग होता है, उनकी बोली भाषा या अन्य शारीरिक बनावट भी सब अलग होती है। इसलिए हमें पहला एड़ी से चोटी ऑप्शन दिया गया है, अव्यवस्थित होगी, अप्रत्यक्षशील क्रम और व्यवस्थित होगी। तो इसमें कह रहा है कि जो कहने का इनका मतलब है कि विकास की गति एक व्यक्ति से दूसरे में भिन्न होती है, किंतु यह एक क्रमबद्ध और व्यवस्थित नमूनों का अनुपालन करती है। देखो कैसे कहते हैं कि इसमें राइट आंसर डी होगा। डी इसलिए होगा क्योंकि जब कोई क्रमबद्ध तरीके से तो किसी को बनाया गया है, ये थोड़ी ना कि उनके कान कहीं और चिपका दिए, मुंह कहीं और चिपका दिया, ऐसा नहीं है। उसको उचित व्यवस्था के हिसाब से ही बनाया गया है, इस चीज को ध्यान में रखते हुए। अब अगला क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ हम चलते हैं। इसमें दिया गया है विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक उचित है, यानी कौन सा एक उदाहरण जो है उचित होगा, उसके बारे में आपको आंसर्स लिखनी होगी। तो पहला है जन विकास जन्म के साथ आरंभ होता है और समाप्त हो जाता है। तो पहला क्वेश्चन कह रहे हैं कि विकास जन्म के साथ आरंभ होता है और समाप्त हो जाता है, तो ऐसा थोड़ी ना कि जन्म समाप्त शुरू हुआ और खत्म हुआ, ऐसा नहीं है। क्वेश्चन नंबर बी है, इस सॉरी क्वेश्चन के आंसर ट्वेल्व का बी है, सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह करता है। यानी कि हमारे लिए ह्यूमन लाइफ का जो विकास होता है, यानी समाज में अगर किसी का विकास हो रहा है तो उसमें समाज का एक अहम रोल होता है। विकास एकल आगामी है, बिल्कुल नहीं होगा। विकास पृथक होता है, पृथक होता है, लेकिन ये हमारा जो आंसर सी है, बी है, ये सटीक जवाब है। चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ चलते हैं। व्यक्ति में एक दूसरे से भिन्न क्यों होता है? अब इसमें देखो, आज हमने इंडिविजुअल डिफरेंसेस कल पढ़ाई थी एजुकेशन साइकोलॉजी में, तो आप लोग इसकी पुराने वाली वीडियो में जाकर के देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर जो है आपको देखते ही आप लिख सकते हो कि ऐसा क्यों है। इसका राइट आंसर जो है आपको ऑन स्क्रीन भी दिखाई दे रहा है, सी वंशानुगत और वातावरण के बीच अन्योन्य क्रिया के कारण। और क्योंकि वातावरण के कारण एक ही इसमें सिंगल की बात की गई है और दूसरे में जन्मजात विशेषताओं, ऐसा भी नहीं है, प्रत्येक व्यक्ति के उनके माता पिता के जीन से भिन्न समुच्चय प्राप्त होने के कारण, समुच्चय वो अलग विषय हो गए, लेकिन उसका क्वेश्चन के हिसाब से आंसर जो है सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात करते हैं, बच्चों के समाजीकरण में परिवार की कौन सी भूमिका होती है, बताइए जवाब। परिवार की कम भूमिका होती है, बिल्कुल नहीं। उसके बाद दूसरा कह रहा है कि रोमांच, रोमांचकारी और मुख्य भूमिका होती है। ध्यान रखना आप लोग, बच्चों के समाजीकरण में परिवार की मुख्य भूमिका होती है, गौण भूमिका मतलब निगेटिविटी नहीं है। और हम क्वेश्चन नंबर थर्टीन के बाद फोर फिफ्टीन की तरफ चलते हैं। फिफ्टीन का आंसर जो है देखते हैं और क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा सही मिलान वाला जोड़ा है, यानी कि जो जैसा कि आपको ऑन स्क्रीन दिखाई दे रहा है, ये जीन पियाजे जी के जो चार इन्होंने सिद्धांत दिया था उसके बारे में चर्चा की गई है। पहला क्या है, मूर्त संक्रियात्मक बच्चा, इसका आंसर सामने साधारण एवं वर्गीकरण करने का योग्य, उसके बारे में जोड़ा मिलान किया गया। दूसरा है औपचारिक सक्रियता वाला बच्चा, अनुकरण आरंभ कर देना, कल्पना करना। तो जो औपचारिक वाले होते हैं इसका एज जो है थोड़े ज्यादा होती है, तो इस वाले पहला ऑप्शन इसमें जो है पहला ऑप्शन थोड़ा थोड़ा ठीक लग रहा है, इसके बारे में देखिएगा। दूसरा ऑप्शन है औपचारिक सक्रियता या अनुकरण, ये नहीं होगा क्योंकि इस उम्र में बच्चा और कुछ कार्य करने लग जाता है। अनुकरण की बात की गई जो इससे पहले वाली उम्र में होती है। शैशवावस्था तर्क करना, तुलना करना ले सक्षम हो जाता है। जो शैशवावस्था यानी कि शैशवावस्था की जो एज होती है जीरो से टू वर्ष होती है, तो क्या दो वर्ष में ही वो किसी का तर्क करने लगेगा? बिल्कुल नहीं, तो ये आंसर गलत हो गया। उसके बाद पूर्व संक्रिया निगाहात्मक ये भी नहीं होगा, तो इसका आंसर जो है पहला जो है राइट आंसर है। तो आप लोग कोशिश करिएगा कि इस तरह से क्वेश्चन को समझिएगा। तो फर्स्ट जो है राइट आंसर फिफ्टीन का ए सही होगा। उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं सिक्सटीन पे। एक बच्ची कहती है धूप में कपड़े जल्दी सूख जाते हैं। क्वेश्चन है कि बच, एक बच्ची है जो कहती है कपड़े धूप में जल्दी सूख जाते हैं, वह इसमें क्या है, पहला ऑप्शन है प्रतीकात्मक विचार है, प्रतीक के बारे में कर कहने की मतलब उसका संज्ञा दे रही है, तो शायद ये भी नहीं होगा। दूसरा है अहम, अहम की भावना का तो ऐसा हो ही नहीं सकता, अहम की तो कोई बात ही नहीं हो रही है, तो नॉर्मल क्वेश्चन किए जा रहे हैं, तो इसमें अहम से कोई लेना देना नहीं, ये भी आंसर गलत है, ये भी गलत होगा। सी में करते हैं कार्यकरण, यानी कि सोलह का जो है कार्यकरण के बारे में ये थोड़ा विचार है। और विपर्याय चिंतन, चिंतन का तो कोई ऐसा विषय नहीं, कार्यकरण की बात कर रही है कि वो इस क्रिया को ऐसे किया जा सकता है, ऐसा उसका एक्सपेक्टेशन है। तो इसका जो राइट आंसर है वो सी है, तो सी पे आप राइट लगा लीजिए। उसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के बाद सेवेंटी पे, सेवनटीन पे आते हैं। सेवनटीन के क्वेश्चन पे हम चर्चा करेंगे। सेवनटीन कह रहा है, एक बार आप लोग ध्यान से देखिएगा। Question number seventeen, question number seventeen है जी, पियाजे के अनुसार बच्चे का चिंतन वयस्कों के से भिन्न होता है, बजाय इसमें अलग-अलग मात्रात्मक है, प्रकार है, आकार मूलप्रत है। इसमें कौन सा आंसर जो है, पहला है मात्रात्मक और प्रकार, तो पहला है प्रकार के बजाय मात्रात्मक होती है, यानी कि जीन पियाजे जी ने जो अपने चर्चाएं की थी चिंतन विषय जो है पहले क्वालिटी नहीं आती है, पहले उसमें प्रकार आते हैं, मात्रा क्वालिटी तो बाद में आती है। तो इसका राइट आंसर सी होगा, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो इसलिए जो हमने इसको फटाफट आंसर्स देने की कोशिश की है।
आप लोग कोशिश करिएगा कि इसको प्रैक्टिस करने के दौरान आपको खुद बिना हमारी बातों को सुने हुए अपने जवाब आपको लिखना होगा। लाइव अगर होता तो लाइव में मैं बता देता कि आप क्या कर सकते हैं। अगर वीडियो में आपको अच्छा लगे तो कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर करें। क्वेश्चन नंबर हम 18 की तरफ़ चलते हैं। 18 में कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा आधारभूत सहायता उदा सहायत सहायत सहायता उदाहरण है। इसमें पहला क्वेश्चन के आंसर्स कह रहा है अवबोधन और संकेत के द्वारा तथा नाजुक स्थिति पर पूछना। और दूसरा आंसर है शिक्षार्थियों को प्रेरित करने के लिए भाषण देना। तीसरा है प्रश्न पूछने को बढ़ावा दिया जाए बिना स्पष्टीकरण देना। और अगला कह रहा है मूर्त और अमूर्त दोनों प्रकार के उपहार से। तो देखो इसमें इसका क्वेश्चन कहने का आंसर क्या है कि ये कहना चाह रहे हैं कि अगर हम किसी को कुछ सिखाना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे अहम भूमिका क्या हो सकती है, तो इसमें है अवबोधन, नाजुक स्थिति को पूछना, यानी कि जो जिस चीज़ को नहीं आ रही है वही चीज़ पूछना, बाकी सारी चीज़ों को इग्नोर करना, क्योंकि इसमें और सारी बातें लिखी गई है वो कंफर्ट नहीं है, जिसके हिसाब से केवल और केवल इसका राइट आंसर वो जो है ए हो, इसका राइट आंसर है एटीन का ए। अब हम बात करते हैं वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे सीखते हैं, बच्चे कब सीखते हैं, कैसे सीखते हैं, उसके बारे में यहाँ आगे लिखा लिखना है। इसके आंसर्स क्या होंगे इसके बारे में सबसे पहले पढ़िए। जब पुनर्बलन प्रदान किया जाता है। अच्छा, इसमें इस ये कहना है वाइगोत्स्की जी ऐसा बिल्कुल नहीं कहते कि पुनर्बलन से ही सीखते हैं, परिपक्व होने पे, परिपक्व होने पे ऐसा भी वो नहीं कहते हैं, अनुकरण से ये उनका बिल्कुल राइट नहीं है। अगला कह रहा है वयस्कों और जब हमारे पास दो ऑप्शन तीन गलत हो गया तो चौथा ऑप्शन तो बिल्कुल राइट होगा। राइट ऐसे होगा वयस्कों और समवयस्कों में के साथ परस्पर क्रिया करने से, यानी कि जो एडल्ट के साथ रहते हैं या उनके साथ रहने वाले, वाइगोत्स्की का जो थ्योरी था उनका थ्योरी सीधा सीधा था कि बड़े बच्चों पे ही था कि हम हर चीज को वयस्कों के साथ रह करके ही सीखते हैं, ऐसा उनका मानना था। तो इसी के बिहाफ पे इनका आंसर जो है वो डी होगा। अब हम आगे क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन हमने 20 तक की प्रैक्टिस कर ली है। अब क्वेश्चन नंबर हम बात करते हैं बाई सॉरी उन्नीस कर लिया, बीस पे आते हैं। कोहलबर्ग ने प्रस्तुत किया, कोहलबर्ग का सिद्धांत जो था उसको आपको जानना जरूरी है। तो कोहलबर्ग ने जी ने कहा था कि संज्ञानात्मक विकास पे तो बिल्कुल नहीं, संज्ञानात्मक विकास पे कोहलबर्ग का कोई ओपिनियन नहीं थी, शारीरिक विकास के चरण बिल्कुल नहीं है, और संवेगात्मक विकास पे इन्होंने थोड़ा बहुत चर्चा किया था। लास्ट है नैतिक विकास के चरण, यानी कि 20 का जो आंसर होगा वो डी होगा। इन्होंने कोहलबर्ग का जो सिद्धांत था वो नैतिक नैतिकता विकास पे उन्होंने अपनी सारी थ्योरी का विकास किया हुआ था। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की। 21 में जो क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 21 है, क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ चलते हैं, इसे पढ़ते हैं क्या कहना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति बाल केंद्रित कक्षा कक्ष में प्रदर्शित कर रही है, यानी कि ये जानना चाह रहे हैं कि क्लास रूम में जो है बाल केंद्रित शिक्षा पर, यानी छोटे छोटे बच्चे किस तरह से अपने आपको डेवलप करना चाहते हैं उसके बारे में कौन सा कथन बिल्कुल सत्य है, उसके बारे में आपको सही और गलत का आइडेंटिफाई करना होगा। तो पहला पॉइंट है, एक कक्षा जिसमें शिक्षिका नोट लिख नोट लिखा रही है और शिक्षार्थियों को याद करने की बात करें, जैसा कि हमने बताया कि याद करना ये बिल्कुल अलाउ नहीं करता, रट्टा मारना प्राइमरी विद्यार्थी के बच्चों के लिए बिल्कुल शोभा नहीं देता, उनके लिए अलाउ भी नहीं करती। अगला कह रहा है कि कि जो है एक कक्षा में, एक कक्षा जिसमें पाठ्य पुस्तक मात्र एक संसाधन होता है जिसमें संदर्भ में शिक्षिता देती है। क्वेश्चन नंबर बी कहते हैं कि जरूरी थोड़ी ना केवल और केवल बुक बुक ही ज्ञान से आप शिक्षित हो सके, ऐसा उनका मानना है। तो ये आंसर भी गलत। तीसरे पॉइंट पे आते हैं। तीसरा पॉइंट कह रहा है कि एक एक कक्षा जिसमें विद्यार्थी समूह में बैठे हों और उनके शिक्षिका बारी बारी से प्रत्येक समूह में जा रही है, तो इससे क्या होगा कि बारी बारी से सब समूह के जो होगा इसके बारे में थोड़ा बहुत हम चर्चा करेंगे। लास्ट वाले पढ़ने के बाद आपको जवाब आइडेंटिफाई करना होगा। लास्ट वाला कह रहा है एक कक्षा जिसमें शिक्षार्थी का व्यवहार शिक्षिका द्वारा दिए गए हैं जो उन्हें पुरस्कार और दंड किया जाए। देखो छोटे छोटे बच्चों को अगर दंडित करोगे तो बिल्कुल नहीं पढ़ेंगे, तो फोर्थ जो है बिल्कुल गलत है। तो right answer is, right answer क्या है? राइट आंसर जो है आपका सी है। चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर अगले की तरफ चलते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है उसके बारे में पढ़िए। चलिए पढ़ते हैं। बुद्धि है, बुद्धि क्या है? आज हमने बुद्धि के बारे में ही चर्चा किया। सार्थक एक समुच्चय है, एक अकेला और जातीय विचार है, एक दूसरे को अनुकरण करने की योग्यता है, एक विशिष्ट योग्यता है, विशिष्ट योग्यता भी है और सार्थक है। अकेले जाति, किसी जाति से लेना देना इसका कोई मतलब नहीं, दूसरों को अनुकरण करने की योग्यता ये है। लेकिन सबसे ज्यादा सटीक जो आंसर हो रही है वो आपकी जो है आ रही है कम से कम बाईस का जो है ए। सार्थक एक समुच्चय है, सिद्धांत है उसका कि बुद्धि उसको बोलते हैं, सार्थकता का एक समूह है, हर चीज को जो है समझने की और उसके हिसाब से उसको जवाब देने के लिए जो है बात की जाती है। अब हम बात करते हैं आगे, भाषा विकास के लिए प्रारंभिक बचपन है, क्या है? संवेदनशील है, अतिसंवेदनशील है या कम संवेदनशील है, सह आ महत्वपूर्ण है, निरपेक्ष है। तो करीब चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से राइट आंसर आपको बतानी होगी। तेईस का जो है, तेईस की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस की। क्वेश्चन नंबर तेईस का जो है कम महत्वपूर्ण है, तो ऐसा नहीं है, बचपन हमारी भाषा। और दूसरा ऑप्शन है निरपेक्ष है, निरपेक्ष की निगेटिविटी अति संवेदनशील है, तो हमें इसका राइट आंसर जो है तेईस का जो है सी, आपको इसके जवाब लिखने होंगे। उसके बाद हम आते हैं आगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर कह रही है, कह रहा है सॉरी कि एक सह शिक्षा, एक सह शिक्षा कक्षा में लड़कों से शिक्षक यह कहता है कि लड़के बनो और लड़कियों जैसा व्यवहार मत करो। तो इसमें हाँ हम बात करने वाले जेंडर बैरियर की, जेंडर बैरियर की बात की गई है इस क्वेश्चन में, तो आप लोग विशेष ध्यान रखना कि जेंडर बैरियर बिल्कुल अलाउ नहीं किया जा सकता है। तो इसका आंसर आपको जातीय भेदभाव पर परिचर्चा की जा रही है। बिल्कुल आपको ध्यान में रखना होगा कि जो पहला क्वेश्चन है 24 का, जातीय भेदभाव का परिचायक है, बिल्कुल है, लेकिन अभी सटीक आंसर नहीं है, आगे पढ़ने के बाद क्लियर होगा। लड़के लड़कियों के साथ व्यवहार का एक अच्छा उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर 24 ध्यान दीजिए, 24 बिल्कुल ये अच्छा उदाहरण है। हम जेंडर बैरियर को डिनाई करते हैं, ना कि प्रमोट करते हैं। उसके बाद लड़के लड़की में भेदभाव की रुचि बढ़ता अवधारणा प्रकट कर रही है। इसकी रुचियों के बारे में लड़कियों जैसे कि इनका भेदभाव से ये मतलब है कि पहला आंसर भी गलत है, दूसरा भी, तीसरे में थोड़ा बहुत ठीक ठाक लग रहा है। चौथे की बात किया लड़कियों पर लड़कों के जीव वैज्ञानिक महत्व को जागरूकता देना, तो ये जागरूकता ऐसा कुछ नहीं है। इसका जो है रूढ़िवादी अवधारणा प्रस्तुत कर रहे हैं कि लड़कियों जैसे व्यवहार मत करो। तो question number C is right answers. चलिए हम बात करते हैं अगला 25 की। 25 जो है कह रहा है आकलन। आकलन का मतलब हमने आज ही जिक्र किया था, आकलन और मूल्यांकन क्या होती है इसके बारे में आपको बताना होगा। हम सारी बात तो इसके समझाना उचित समझ रहे हैं कि प्रैक्टिस कर लो और आगे की बात को इसलिए क्लियर कर देंगे क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी होगी तो आपको देखने में शायद कम समय मिल पाए। तो कोशिश करना कि इस वीडियो को सुनना समझना, क्योंकि अभी आपके पास करीब 40-42 दिन है, तो प्रैक्टिस करोगे तो मैं आशा करूंगा कि 100 प्लस नंबर आप ला सकते हो। लेकिन आपके अंदर टारगेट हो कि हमें 100 नहीं कम से कम 150 लेके आना है, तो आप अच्छे नंबर अचीव कर सकते हैं। उसके साथ साथ आपको मेहनत भी करना है। अब हम आकलन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 में बात की गई आकलन क्या है। बच्चे को लेबल करके नाम देने और आकृति करके अच्छी रणनीति बनाता, बिल्कुल नहीं, कोई लेबल नहीं लगाई जाती है, सभी बच्चे समान हैं, सभी को समान शिक्षा का अधिकार भी है। दूसरा है बच्चे को प्रतियोगितात्मक भावना से सक्रिय रूप से बढ़ावा देना। देखो प्रतियोगिता तो अच्छी बात है, लेकिन उसके केवल उसी पे ही आकलन करना ये उचित नहीं है। दूसरा कह रहा है, अगला कह रहा है सीखने की को सुनिश्चित करने के लिए तनाव और दबाव को उत्पन्न करना। देखो होता क्या है कि जब हम किसी विद्यार्थी को दबाव दे करके किसी चीज को सिखाएंगे, तनाव के लिए सिखाएंगे, तो बिल्कुल नहीं है। अगला कह रहा है आकलन सीखने में सुधार का एक तरीका, यानी कि अगर बच्चा नहीं आ रहा है उसको आंसर जो है डी is right, क्योंकि इसमें बात की गई है कि जब बच्चा आकलन करना, आकलन के दौरान उसको सिखाए जाने का एक अवसर मिलेगा, जिससे मान लो गलती करने के बाद पता लगे हाँ जी इन्होंने ये गलती करी है, इसको और अवसर दोबारा से मिलनी चाहिए ताकि उसकी कमियों को पता लगाया जा सके, इसलिए आकलन और मूल्यांकन का जो है लाभ मिल सके। चलिए आप लोग अगले क्वेश्चन में बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन समावेशन का सबसे अच्छा वर्णन करता है? क्वेश्चन नंबर 26 सब लोग ध्यान रखेंगे। इसका पहला आंसर है, यह एक विश्वास है कि बच्चों को अपनी योग्यता के अनुसार अलग-अलग किए जाना चाहिए। देखो, अगर हम किसी बच्चे को योग्यता के हिसाब से अलग-अलग कर देंगे तो जो कम पढ़े लिखे हैं, मतलब कम समझने वाले बच्चे हैं, उनके लिए हरासमेंट होगा, तो ये गलत है। दूसरा है, यह एक विश्वास है कि कुछ बच्चे कभी कुछ सीख ही नहीं सकते। बिल्कुल गलत, क्योंकि ऐसा हो ही नहीं सकता। बच्चे हमेशा सीखने के लिए उत्सुक होते हैं, उन्हें ज़रूरत होती है उनकी आवश्यकताओं के अनुसार उनमें परिवर्तन करना। आगे कह रहा है, यह एक दर्शन है कि सभी बच्चों को, यह एक दर्शन है कि सभी बच्चों को नियमित विद्यालय प्रणाली में समान शिक्षा का अवसर प्राप्त हो सके। इसका थोड़ा थोड़ा ठीक है, लास्ट पढ़ने के बाद आंसर क्लियर होगी। यह एक दर्शन है कि विशेष बच्चों ईश्वर के विशेष रूप से उपहार हैं। जी वो अलग विषय है, लेकिन question number C is right answer, question number twenty six C. चलिए अब हम आगे ट्वेंटी सेवन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन कह रहा है, वंचित वर्ग की पृष्ठभूमि में बच्चों को शिक्षा प्रदान करने के लिए शिक्षक को चाहिए कि उन्हें अच्छा सा लिखित कार्य दे। देखो, केवल और लिखित कार्य से ही वो आगे बढ़ेंगे, आगे पढ़ने के बाद क्लियर होगी। फिलहाल अभी अगला पढ़ते हैं। उसके बारे में अधिक जानकारी जुटाने का प्रयास करें और उन्हें कक्षा में होने वाली चर्चाओं में शामिल करें। देखो, पहले दूसरा पॉइंट थोड़ा ठीक ठाक लग रहा है। तीसरे में उन्हें कक्षा में अलग बैठा है, बिल्कुल नहीं, उस पर ध्यान ना दे ताकि दूसरे विद्यार्थियों के साथ अंतःक्रिया नहीं किया जा सकता। देखो, पहला और पहला और तीसरा चौथा गलत है, दूसरा सही है, क्योंकि इसमें बात कही गई है उसके बारे में अधिक जानकारी जुटाने का प्रयास करें। यानी कि जो कोई बच्चा ऐसा है कि जो अच्छे तरह से हर चीज़ को नहीं सीख पाता है, तो उसकी होने वाली कमियों को या सीख नहीं पा रहा उसका कारण क्या है उसको पता लगाना तथा उसे क्लासरूम में परिचर्चा कराना। जैसे कहते हैं ना क्लासरूम में बोल के हाँ जी आप बताइए क्या कहना चाहोगे इस, इस मतलब हर बार जब भी कोई क्वेश्चन करना हो तो उनको हमेशा अवसर दिया जाना चाहिए जिससे उनकी जो समस्याएँ हैं वो दूर किया जा सके। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की तरफ चलते हैं। ट्वेंटी एट कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा व्यवहार बच्चों को अधिगम नियोगता की पहचान करता है। अगला आंसर है मनोभाव पर जल्दी जल्दी बदलाव, यानी कि हमेशा अपने व्यवहार में अलग-अलग परिवर्तन करना। दूसरा अपमानजनक व्यवहार, बी को डी, डी को सा, सा को वन टू लिखना, कम अवधारणा विस्तार के शारीरिक गतिविधि। तो इसमें जो अट्ठाईस है, ट्वेंटी एट का क्वेश्चन नंबर एक है, इसका पहला सही है, बाकी सभी आंसर्स गलत हैं। चलिए हम आगे क्वेश्चन में करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की तरफ चलते हैं। ट्वेंटी नाइन और थर्टी दो क्वेश्चन और बच रहे हैं। तो आज की प्रैक्टिस के लिए शायद हमने फोर्टी मिनट्स लिया, क्योंकि ये पहला दिन हमने प्रैक्टिस सेट के लिए पहली बार आपको बताने की कोशिश की है। आप लोग अगर लाइव कमेंट शेयर करेंगे और जितना जब प्रमोट करेंगे तो सब मैं कोशिश करूंगा और वीडियो भी आप तक पहुंचाएं, जिससे आपको सीखने का एक अवसर मिले और आने वाले एग्जाम में आप अच्छे नंबर से पास आउट हो सकें। अगला है एक बच्चा जो आंशिक रूप से देख सकता है, क्या देखना है इसका? Question number twenty nine, twenty nine में कह रहा है कि किसी भी विशेष अवधारणा से उसे नियमित विद्यालय में डालना।
यानी कि कोई बच्चा है जिसको देखने में कहीं ना कहीं समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, उसको लिए क्या आवश्यक है या काम क्या मार्गदर्शन आप करेंगे। दूसरा, उसे शिक्षा नहीं देनी चाहिए क्योंकि उसके लिए किसी किसी काम का नहीं है, उसे अलग संस्थान में डालना है की आवश्यकता होती है। विशेष प्रावधान देकर उसे नियमित विद्यालय में रखना। जैसा कि जब कोई बच्चा देखने, बोलने या किसी प्रकार से उसको कठिनाई है तो उसके लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है question answer number D right है, क्योंकि और सभी में गलत आंसर्स लिखे गए हैं जो बिल्कुल अलाउ नहीं करता है शिक्षा अधिनियम 2009 के अनुसार। सीखना क्या है, सीखने का मतलब क्या है, सीखना क्या है, सीखना पहला आंसर है सीखने वाले संवेगों को प्रभावित नहीं कर सकता है, बिल्कुल गलत। दूसरा है संवेगों को क्षीण संबंध ध्यान रखता है, सीखने के स्वतंत्र रूप से सीखने के संवेग को प्रभावित करता है। सीखना क्या करता है, सीखने वाले संवेगों को प्रभावित करता है, यानी कि जो सीखना चाहता है उसके लिए सिखाना भी जरूरी है। बाकी और सभी आंसर्स गलत हैं। तो इसी तरह से आज की हमने जो वीडियो है उसमें आपको बताया कि जो हमारा तीस practice सेट हमने कराई है, तीस क्वेश्चन के आपको आंसर्स कराई है, तो इसमें आपको सभी को ध्यान में रखते हुए आप इसको आंसर्स कर सकते हैं और practice के लिए आप बने रहिए। और practice देखिए, हमने आपको यहाँ पे practice कराई, इसी तरह से आप रोज़ एक practice केवल और केवल साइकोलॉजी का, हिंदी का, इंग्लिश का, सबके अलग अलग करने होंगे, जिसकी वजह से आपको जो है practice करने से ही आप अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो रही है, करीब चालीस मिनट का एक क्लास हमारी हुई, तो इसमें जो है काफ़ी सारे समय लिया आपको, और आपको अच्छा लगे तो एक दूसरे को शेयर करना, जिससे इस वीडियो को देख करके थोड़ा बहुत उनको practice सेट का फ़ायदा मिल सके।